हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे। बच्चों, इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं कक्षा आठ की worksheet No 38, जो कि 13 december 2021 की वर्कशीट है और आज का विषय है गणित। और आज का टॉपिक है एक पदी, द्विपदी, बहुपद, समान और असमान पद। तो चलिए इस वर्कशीट को हम शुरू करते हैं। प्रिया और रिया दो जुड़वा बहनें हैं। आज अपना जन्मदिन एक साथ मना रही थीं। दोनों ने अपने बहुत से दोस्तों को अपने जन्मदिन पर बुलाया और दोनों बहनों ने एक साथ केक काटकर अपने सभी साथियों को कुछ रिटर्न गिफ्ट यानी उपहार भेंट किए। तो हुआ क्या, देखो, प्रिया और रिया की मम्मी ने एक थैले में बहुत सारे पेन, पेंसिल और रबड़ के पैकेट डाल दिए थे। उन पैकेटों की विशेषता यह थी कि जितनी कीमत एक पेन की थी उतने ही पेन उस पैकेट में थे। इसी तरह जितनी कीमत एक पेंसिल की थी उतनी ही पेंसिल उस पैकेट में थी और जितनी कीमत एक रबड़ की थी उतनी ही रबड़ें एक पैकेट के, एक रबड़ के पैकेट में थी। अब <clears throat> प्रिया ने कुछ पेंसिल, पेन और रबड़ के पैकेट खोलकर उसी थैले में मिला दिए और रिया की मम्मी ने अपनी आंखें बंद करके सभी बच्चों को थैले में से उपहार देना आरंभ किया। तभी प्रिया को एक गणितीय खेल सूझा और उसने कहा, ऐसा करते हैं। तो देखो हुआ क्या कि क्योंकि रिया और प्रिया दोनों का बर्थडे है तो इस बर्थडे पे रिटर्न गिफ्ट देने के लिए तीन चीज़ें लेकर आए हैं, पेन, पेंसिल और रबड़। अब इनकी खासियत ये है कि एक पैकेट में जितने पेन हैं उस पैकेट की कीमत भी उतनी ही है। मतलब एक, एक पेन की कीमत मान लो पाँच रुपये है तो एक पैकेट में भी पाँच रुपये ही, पाँच पेन ही हैं, ठीक है। तो इस तरीके से यही चीज़ पेन के साथ है, यही चीज़ पेंसिल के साथ है और यही चीज़ रबर के साथ भी है, ठीक है। अब यहाँ पे देखो, इसको हमें समझा रखा है कि मान लेते हैं एक पेन की कीमत है एक्स रुपये, तो एक पैकेट में जो पेन है उसकी कीमत कितनी हो जाएगी, उसकी हो जाएगी एक्स स्क्वायर, क्योंकि जितने पेन हैं उतनी ही पेन का कॉस्ट है, तो यानी एक्स गुणा एक्स, एक्स की घात दो आ जाएगी। सेम ऐसे अगर हम पेंसिल की कीमत को वाई मानते हैं तो एक पैकेट में जो पेन है उसकी कीमत कितनी आ जाएगी, वाई की घात दो। और अगर हम मान लेते हैं कि रबड़ की कीमत जेड है तो एक रबड़ के पैकेट की कीमत कितनी आ जाएगी, जेड की घात दो, क्योंकि बच्चों एक रबड़ का जो कॉस्ट है उतने ही रबड़ एक पैकेट में मौजूद हैं, ठीक है।
अब आगे हमें कह रखा है कि बच्चों का नाम नाम जिन्हें उपहार मिले, तो इन सभी बच्चों को उपहार मिले हैं। क्या क्या मिले हैं उपहार, वो यहाँ पे लिख दिया गया है। अब इसको हमें गणितीय रूप में लिखना है, ठीक है। तो देखो, सबसे पहले तो माला को उपहार मिला। क्या क्या मिला है? चार पैकेट पेन के मिले हैं, दो पेंसिलें मिली हैं और तीन पैकेट रबड़ के मिले हैं। चार पैकेट पेन के मिले हैं तो यानी कि चार और एक पैकेट की कीमत है एक्स स्क्वायर। दो पेंसिल हैं तो दो वाई और तीन पैकेट रबड़ के हैं, तो अगर पूरा पूरा पैकेट है तो इसका कॉस्ट हो जाएगा जेड स्क्वायर। और तीनों को जोड़ देंगे, इसको गणितीय रूप में लिख देंगे और ये हो जाएगा एक बहुपद, क्योंकि एक दो तीन, इसमें तीन पद हैं। तो किसी भी बहुपद में अगर दो से ज़्यादा पद होते हैं तो उसको बहुपद कहते हैं, ठीक है। सेम ऐसे श्वेता को मिले चार पैकेट पेंसिल और दो पैक दो पेंसिल कम, तो चार पैकेट पेंसिल की कीमत हो जाएगी चार वाई की घात दो और इसमें से दो पेंसिल कम करनी है तो घटा दो वाई कर देंगे। अब इसमें पहला पद और दूसरा पद सिर्फ दो पद हैं तो ये द्विपदी द्विपदी हो गया। श्याम को सिर्फ पाँच पैकेट रबड़ मिली है, यानी पाँच जेड की घात दो, तो ये एक पदी है। अब पूजा को मिली है तीन पेन, तो तीन पेन की कीमत है एक्स रुपये जमा में पाँच पेंसिल, पाँच पेंसिल की कीमत है वाई रुपये और छः रबड़, और रबड़ की कीमत है जेड रुपये। तो ये एक बहुपद है क्योंकि यहाँ पे भी तीन पद हैं। अगर हम गीता की बात करें तो इसे दो पैकेट पेन मिले हैं, यानी कि दो एक्स की घात दो जमा में तीन पेन मिले हैं, यानी कि तीन एक्स, ठीक है, और साथ ही साथ पांच रबड़ मिली हैं, यानी कि पाँच जेड। तो यहाँ पे भी हम देखेंगे कि ये बहुपद ही है, यहाँ पे भी आप बहुपद लिखेंगे क्योंकि यहाँ पे भी तीन पद हैं। फिर अगर हम विकास की बात करें तो इसे तीन पैकेट पेंसिल मिली हैं, ठीक है, तो यानी कि तीन वाई की घात दो और ये हो जाएगा एक पदी क्योंकि यहाँ पे सिर्फ एक पद है। अब इसके बाद हम बात करें दीपक की, तो उसे नौ पेंसिल मिली हैं, तो नौ और पेंसिल की कीमत है वाई रुपये जमा में तीन पैकेट रबड़ मिले हैं, तीन और रबड़ के एक पैकेट का कीमत है जेड स्क्वायर। तो यहाँ पे दो पद हैं तो इसे हम लिखेंगे द्विपदी। तो इस तरीके से हमने इस टेबल को तो पूरा कंप्लीट कर लिया। अब आगे देखते हैं, एक पदी द्विपदी तो आपको समझ में आ गया कि जिसमें एक पद है, जिसमें दो पद हैं, दो पद से ज़्यादा जिसमें भी हैं उन सबको हम बहुपद कहेंगे, चाहे उसमें तीन पद हैं, चाहे चार पद हैं, चाहे दस हैं, चाहे पंद्रह हैं, चाहे बीस हैं। अब हम बात करते हैं एक समान और असमान पद की। तो बच्चों एक समान पद या समान पद वो होते हैं जिनमें एक जैसे पद होते हैं, जैसे कि तीन जेड स्क्वायर और पाँच जेड स्क्वायर, दो वाई दो वाई, तीन जेड और पाँच जेड, ठीक है, सात वाई और पंद्रह वाई। तो जिसमें ये जो अचर संख्या है वो अगर एक जैसी है तो ये समान पद होंगे, लेकिन अचर संख्या अलग अलग हो जाएगी तो वो असमान पद हो जाएंगे। जैसे कि यहाँ पे चार वाई का स्क्वायर है और यहाँ पे दो वाई है, तो चार वाई की घात दो एक अलग नंबर है और वाई, यहाँ पे वाई की घात दो है और यहाँ पे सिर्फ वाई है, इसलिए ये दो अलग अलग पद हैं, अलग तरीके के पद हैं, तो इसको हम कहेंगे असमान पद। ठीक है, अब इसके बाद यहाँ पे हमें कुछ प्रश्न दे रखे हैं। पहला प्रश्न है कि उपरोक्त तालिका से पाँच पाँच उदाहरण समान एवं असमान पदों के बताइए। तो बच्चों समान पद कौन कौन से हो जाएंगे, जैसे कि हम उदाहरण के लिए ले लेते हैं चार एक्स की घात दो साथ में पाँच एक्स की घात दो, तो ये हो जाएगा समान पद। ठीक है, अब क्योंकि पांच उदाहरण लिखने हैं तो ये तो एक उदाहरण हुआ। इसके अलावा आप सात वाई और आठ वाई लिख सकते हो, ये दूसरा हो जाएगा। तीन जेड की घात दो और दस जेड की घात दो, ये भी समान पद हो जाएगा। इसके अलावा आप सिर्फ वाई की घात दो और पाँच वाई की घात दो लिख सकते हैं। चार हो गए, एक और लिख लेते हैं चलो कि z, तीन z और सात z, तो ये हो गए सारे समान पद। लेकिन अगर हमें असमान पद लिखने हैं, असमान पद, तो पहला उदाहरण क्या हो जाएगा, जैसे मान लो हमने लिखा चार एक्स की घात दो और दो वाई, ये असमान पद हो गए। इसके अलावा हमने लिखा तीन जेड और चार जेड की घात दो। तीसरा हम लिख सकते हैं पाँच वाई और पाँच वाई की घात दो। एक और लिख लेते हैं दस एक्स और दो एक्स की घात दो, और एक और हम लिख लेते हैं तीन वाई और पाँच जेड। तो ये सारे उदाहरण हो जाएंगे असमान पद के। तो पहला प्रश्न तो कंप्लीट हो गया। दूसरे प्रश्न में हमें कह रखा है कि विकास ने प्रिया और रिया को उपहार स्वरूप इक्यावन इक्यावन रुपए दिए, क्या यह भी बहुपद है? तो बच्चों हाँ, ये भी बहुपद है, तो आप लिखेंगे हाँ, क्योंकि एक बहुपद में सिर्फ और सिर्फ चर संख्या भी हो सकती है। दूसरा प्रश्न है क्या इसे भी बहुपद के रूप में लिखा जा सकता है? तो आप लिखेंगे हाँ, ये एक बहुपद है तो इसे बहुपद के रूप में लिखा भी जा सकता है। यदि लिखा जा सकता है तो कैसे? अब इसको आप बहुपद के रूप में कैसे लिखेंगे?
तो किसी भी बहुपद को हम ऐसे लिखते हैं पी एक्स बराबर में, अब क्योंकि यहाँ पे इक्यावन जमा इक्यावन मिले हैं तो 102, इस तरीके से आप इसका आंसर लिख देंगे। इक्यावन जमा इक्यावन दोनों को मिला के कितने मिल गए हैं, 102 रुपये। तो बच्चों ये थी आज की हमारी maths की वर्कशीट एंड I hope आप सभी को ये वर्कशीट बहुत ही अच्छे से समझ में आई होगी। और बच्चों अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इसको ज़रूर लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.